आप सबका Super Concept Classes में स्वागत है और आप लोगों के लिए आ चुका है Class 12 भूगोल का Subjective क्वेश्चंस का महातांडव वीडियो। और इससे पहले मैंने आप लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का महातांडव वीडियो दे दिया है। अगर आपने हमारा पिछला वाला वीडियो नहीं देखा तो सबसे पहले आप लोग उसको देख लीजिए। देखो भाई, यहाँ पर भूगोल में मात्र आप लोगों को तीन ही वीडियो देखना है। एक तो आप लोग देख लीजिए जो हमारा ऑब्जेक्टिव का जो महातांडव है, एक तो उसको देख लीजिए। एक हमारा जो अभी ये जो मैं आप लोगों को करा रहा हूँ Subjective का महातांडव है, किसको कर लीजिए। और एक मैंने आप लोगों को कराया है क्वेश्चन बैंक का सारा एमसीक्यू का, ठीक है। ये तीन वीडियो आप लोग देख लीजिए, बस आपको और भूगोल में कुछ भी देखने का जरूरत नहीं है। एक ऑब्जेक्टिव का महातांडव देखिए, एक अभी जो आप लोग देख रहे हैं किसको देख लीजिए, यानी कि Subjective का महातांडव देख लीजिए, और दूसरा देख लीजिए आप लोग क्वेश्चन बैंक का सारा एमसीक्यू क्वेश्चंस। ये तीन वीडियो देखिए, आपका बेड़ा पार। चलिए शुरू करते हैं, फटाफट फटाफट हर एक क्वेश्चंस को देखेंगे और अच्छे तरीके से समझेंगे। देखिए हमारे पास जो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन क्या है कि भूमि निम्नीकरण को कम करने के उपाय सुझाइए। तो एक हो जाएगा वनारोपण, यानी कि अधिक से अधिक पेड़ पौधा लगाकर, चरागाहों का उचित प्रबंधन, यानी जहां तहां हम लोग पशु वगैरह को नहीं चराएंगे, पशुचारण नियंत्रण, रक्षक मेखला का निर्माण, यहाँ पर एक ऐसा दे दीजिएगा निर्माण हो जाएगा, रेतीले टीलों को कांटेदार झाड़ियों लगाकर स्थिर बनाना, खनन को नियंत्रण करेंगे, औद्योगिक जल का परिष्करण के पश्चात विसर्जन करेंगे, औद्योगिक अपशिष्ट को नष्ट करना, ठीक है, जो भी आ, फैक्ट्री वगैरह से जो भी मतलब कूड़ा करकट जो भी निकलेगा उसको नष्ट करेंगे, ठीक है। फिर है कि नमी संरक्षण तथा खरपतवार नियंत्रण, ये सब याद रखिए। आगे चलिए भाई, अगला जो प्रश्न है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि ग्रामीण बस्तियों का आकृति के आधार पर प्रतिरूप बताएं। देखिए सबसे पहला है रेखिक प्रतिरूप। इसमें क्या है, तो इसमें मानव बस्तियों का निर्माण सड़कों, रेल लाइनों तथा नदियों आदि के किनारे होता है, ये हो गया रेखिक प्रतिरूप। आयताकार प्रतिरूप क्या है कि इनका निर्माण समतल क्षेत्रों में होता है, यहाँ सड़कें एक दूसरे को समकोण पर काटती है, मतलब कुछ इस प्रकार से समकोण पर काटेगा भाई, देख लो, ठीक है, समकोण पर काटेगा। आयताकार मन क्या, आयत के आकार का होगा, समकोण पे काटेगा, इस प्रकार से समकोण पे काटेगा। इसके बाद है हमारा वृत्ताकार प्रतिरूप। इसमें किसी तालाब अथवा झील के चारों ओर बस्तियों का निर्माण होता है। कोई तालाब है उसके चारों ओर या फिर झील के चारों ओर बस्तियों का निर्माण होगा, इसलिए इसको बोला जाएगा वृत्ताकार प्रतिरूप। इसके बाद देखो आगे क्या है कि तारे के आकार का प्रतिरूप, यानी स्टार के आकार का रहेगा, तो इनका निर्माण उन प्रदेशों में होता है जहां बहुत सारी सड़कें एक साथ एक स्थान पर मिलती है। इस प्रकार इन सड़कों के किनारे मकानों के निर्माण होने से ये तारे की आकृति के प्रतीत होते हैं। देखिए मतलब इसे ऐसा सड़क आया, ऐसा आया, ऐसा आया, ऐसा आया, मतलब देखिए इसके एक स्टार टाइप का बन गया, यही बात है। इसके बाद है टी अथवा वाई आकार का। टी भाई हमारा ऐसा हो गया, वाई हमारा ऐसा हो गया, इस प्रकार का सड़क का बात हो रहा है। टी आकार की बस्तियां सड़कों के तिराहे पर विकसित होती है, टी, ठीक है। जबकि वाई आकार की बस्तियों का निर्माण उन क्षेत्रों में होता है जहां दो मार्ग आकर तीसरे मार्ग से मिलते हैं, मतलब कुछ इस प्रकार से मिलेंगे। और ये देखिए कुछ इस प्रकार से होगा टी वाला, ये वाई वाला।
दोहरे ग्राम, नदी अथवा पुल के दोनों किनारों पर बस्तियों के निर्माण से दोहरे ग्राम प्रतिरूप का निर्माण होता है। ये हो गया हमारा पॉइंट नंबर सिक्स, नोट कर लीजिए। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लो भाई क्या है। अगला प्रश्न कि भारत में लौह इस्पात उद्योग के स्थानीयकरण एवं वितरण की व्याख्या करें। तो देखो कि भारत में विभिन्न संगठित एवं आधारभूत उद्योग पाए जाते हैं, जिनमें लोहा एवं इस्पात उद्योग भी भारत का एक संगठित एवं आधारभूत उद्योग है। ठीक है, भारत में बहुत सारे संगठित और आधारभूत उद्योग पाए जाते हैं और उसमें से हमारा एक लोह और इस्पात उद्योग उद्योग भी है। ठीक है, लोह और इस्पात उद्योग भी है। हमारे देश में लोहा एवं इस्पात उद्योग के स्थानीयकरण होने के विभिन्न कारण है, मतलब कहाँ कहाँ ये उद्योग लाया जाता है। तो देश में लोहा एवं इस्पात उद्योग उन्हीं क्षेत्रों में केंद्रित है जहां पर खानों से लोहा अयस्क प्राप्त होता है। उसे मतलब जहां से जो खदान है जहां से लोहा प्राप्त होता है और सब जगह पर लोहा अयस्क या फिर लोह या फिर इस्पात उद्योग लगाया गया है। यह उद्योग उन्हीं क्षेत्रों में लगाया जाता है जहां पर यातायात एवं परिवहन की सुविधा उपलब्ध रहती है, जहां पर यातायात परिवहन का सुविधा एकदम अच्छे तरीके से हो। यह उद्योग उन्हीं क्षेत्रों में स्थापित किया जाता है जहां पर बड़ी पूंजीपति उद्योग लगाने में रुचि, ठीक है, क्या है, रुचि रखते हैं। मतलब जो बड़े बड़े जो उद्योगपति होते हैं उन्हीं जगह पर लगाते हैं जहां उनको रुचि है, जहां उनको पसंद है, जहां पर लगता है कि नहीं उनको ज्यादा लाभ हो। साथ ही यह उद्योग उन्हीं क्षेत्रों में स्थापित किया जाता है जहां पर श्रमिक आसानी से उपलब्ध रहते हैं, जहां पर लेबर वगैरह भी आसानी से मिल जाए। हमारे देश में लोहा एवं इस्पात उद्योग का सबसे पहला कारखाना जमशेदपुर में साकची नामक स्थान पर जमशेद जी टाटा द्वारा 1907 में स्थापित किया गया। इस कारखाने में 1911 में उत्पादन शुरू किया शुरू हुआ। देश में लोहा एवं इस्पात उद्योग का वितरण विभिन्न क्षेत्रों में किया गया है। कुछ इस प्रकार से है, देख लो भाई यहाँ पर किस प्रकार से है। जैसे यहाँ पर क्या है, जैसे में राउरकेला, भिलाई, दुर्गापुर और बोकारो में यह उद्योग फैला हुआ है। वास्तव में लोहा एवं इस्पात उद्योग का वितरण उन्हीं क्षेत्रों में है जहां पर लोहा एवं इस्पात उद्योग के लिए अनुकूल भौगोलिक दशाओं के साथ साथ अन्य अनुकूल दशाएं उपलब्ध रहती है। दशाएं आप पूर्ण स्वर दे दीजिएगा, मतलब जहां पर हर एक प्रकार का जो भी रिक्वायरमेंट हो लोहा और इस्पात उद्योग से रिलेटेड जहां पर मिलता है वही सब जगह पर इस प्रकार का फैक्ट्री कारखाना लगाया जाता है। इसके बाद आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर चार, देख लो कि भारत में सूती वस्त्र उद्योग के वितरण का वर्णन करें। सूती वस्त्र उद्योग के बारे में बताना है। तो प्राचीन काल से ही भारत में सूती वस्त्र बनाए जाते हैं, एकदम बहुत समय से। आधुनिक सूती वस्त्र सूती वस्त्र की मिल की स्थापना अठारह सौ अठारह ईस्वी में कोलकाता के निकट फोर्ट ग्लास्टर नामक स्थान में हुई, परंतु कुछ समय के बाद यह मिल बंद हो गई। वास्तविक मिल मुंबई में अठारह सौ चौवन ईस्वी में नाना भाई डावर ने लगाई। इसके बाद भारत में आधुनिक वस्त्र उद्योग का विकास होने लगा। ठीक है, पहला वाला जो यहाँ पर मिल लगा, सूती फैक्ट्री का जो लगा सूती वस्त्र का, वो बंद हो गया, फिर <coughs> दूसरा और लगाया गया। सूती वस्त्र उद्योग आज भारत का सबसे बड़ा उद्योग है। कृषि के बाद यह रोजगार प्राप्त कराने में दूसरा स्थान रखता है। भारत में लगभग 1600 सूती वस्त्र एवं कृत्रिम वस्त्र बनाने वाली मिलें हैं। इसमें 80 प्रतिशत मिलें निजी क्षेत्र में है और 20 प्रतिशत सार्वजनिक एवं सहकारी क्षेत्र में है। 80 प्रतिशत यहाँ पर देखिए खुद का है, निजी वाला है, और 20 प्रतिशत सार्वजनिक या फिर सहकारी है। प्रारंभिक वर्षों में सूती वस्त्र उद्योग की अधिकांश मिलें महाराष्ट्र और गुजरात में स्थापित थी। कपास, बाजरा परिवहन आर्द्र जलवायु की उपलब्धता के कारण इन राज्यों में सूती वस्त्र मिल महाराष्ट्र, पंजाब, पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश तथा तमिलनाडु में केंद्रित है, ठीक है। महाराष्ट्र की मुंबई को सूती वस्त्र कपड़ों की महानगरी कहा जाता है। देखो भाई, मुंबई को सूती वस्त्र कपड़ों की महानगरी बोला जाता है। इसके बाद अगला जो है क्या है कि गुजरात के अहमदाबाद सूती वस्त्र उद्योग के प्रमुख केंद्र है। पश्चिम बंगाल में हावड़ा, मुर्शिदाबाद, हुगली और श्रीरामपुर प्रमुख केंद्र है। उत्तर प्रदेश में कानपुर, मुरादाबाद, आगरा और क्या है मोदी नगर प्रमुख केंद्र है। इसके बाद देखो भाई, जो अगला प्रश्न जो हमारा यहाँ पर दिया गया है, ये जो अगला प्रश्न का जो आंसर लिखेंगे ऊपर वाला सही हम लोग लिखेंगे। देखिए क्वेश्चन क्या कि विश्व के लोहा इस्पात तथा सूती वस्त्र उद्योग का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। देखिए लोहा इस्पात उद्योग, जो अभी मैंने आप लोगों को लोहा इस्पात उद्योग वाला बताया, जितना चीज बताया बस वही सब चीज आप लोग यहाँ पर लिख डालिए, आपका ये हो जाएगा एक आंसर। और नीचे जो है आपका देख लीजिए क्या है सूती वस्त्र उद्योग, तो अभी मैंने आप लोगों को जो सूती वस्त्र उद्योग वाला जो बताया, अभी जितना भी पॉइंट्स बताया सूती वस्त्र उद्योग वाला सारा लिख दीजिए, आप लोगों का काम हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए एक तीर में आप यहाँ पर बहुत सारा निशाना लगा रहे हैं, तो ऐसे आपको निशाना लगाना है। अगला प्रश्न है भारत में कृषि के प्रमुख समस्याओं का वर्णन करें, क्योंकि भारत में जो कृषि का जो भी चीज यहाँ पर समस्या भाई एक करके बात करना है, चलो भाई देख लेते हैं। और जो मॉडल पेपर है भाई उसको आप लोग कर लीजिएगा। देखिए पहला कि भारत में मानसूनी जलवायु होने के कारण कृषि के लिए कभी वर्षा अधिक मात्रा में होती है तो कभी कम मात्रा, कम मात्रा, कम मात्रा में, ठीक है, कम मात्रा में, ठीक है। तथा वर्षा का वितरण भी एक समान नहीं है। एक समस्या हो गया, मानसून पे भारत कृषि निर्भर है तो कभी पानी बहुत अधिक मात्रा में पड़ता है, कभी पानी बहुत ही कम मात्रा में पड़ता है, कभी वर्षा अधिक होता है कभी वर्षा कम होता है। और यहाँ पर वर्षा का वितरण भी एक जैसा नहीं है, कहीं ज्यादा होता है कहीं कम होता है। भारत में कृषि के लिए सिंचाई की समस्या भी पाई जाती है, सिंचाई की सुविधा कम उपलब्ध है। भारत कृषि में अभी भी बहुत से क्षेत्रों में पुरानी तकनीक के आधार पर खेती का काम होता है, जिससे उत्पादकता कम हो जाती है। देखिए अभी भी बहुत सारे ऐसे इलाके हैं जहां पर पहले पुराने समय में जिस प्रकार से खेती होता था बिल्कुल अभी भी वैसे ही हो रहा है, जिससे यहाँ पर उत्पादन क्षमता भी कम हो जाता है। वैज्ञानिक कृषि औजारों की कमी की समस्या भी भारत कृषि के समक्ष पाई जाती है, जिससे उत्पादकता कम हो जाती है, ठीक है। यहाँ पर ये हो जाएगा, उनको यहाँ पर वैज्ञानिक जो वैज्ञानिक कृषि औजार की कमी यहाँ पर इनको नहीं, इनके पास औजार नहीं है, ज़्यादा नॉलेज नहीं है। भारत कृषि के समक्ष पूंजी की समस्या भी बनी रहती है। बहुत से किसान गरीब रहते हैं जिनके पास कृषि कार्य करने के लिए पर्याप्त मात्रा में पूंजी नहीं रहती, जिससे खेती का काम पूरी क्षमता के साथ नहीं हो पाता है। भारत कृषि के समक्ष खेती का कार्य करने के लिए उत्तम बीज एवं खाद का अभाव पाया जाता है, जिसमें खेती की उत्पादकता भी कम हो जाती है। आप यहाँ पर चाहे तो ऐसा भी लिख सकते हैं कि मतलब इनको मतलब जो नई नई जो टेक्नोलॉजी है इनका ज्ञान नहीं है, थोड़े ही लोग अशिक्षित रहते हैं, ये भी एक पॉइंट आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि बागायती कृषि एवं फलों की कृषि में अंतर स्पष्ट करें। देखो ये इसका आंसर हो जाएगा कि बागायती कृषि तथा फलों की कृषि एक समान नहीं मानी जाती है, बल्कि इसमें अंतर है। बागायती कृषि एक ऐसी कृषि है जिसमें बाग बगीचों के अंतर्गत पेड़ पौधों की कृषि की जाती है, इसमें फूलों तथा अन्य प्रकार के प्लांट की खेती होती है। दूसरी ओर फलों की कृषि एक ऐसी कृषि है जिसके अंतर्गत विभिन्न प्रकार के फलों की कृषि की जाती है। इसमें फल वगैरह का कृषि होता है, जैसे केला, आम, लीची, अंगूर, नारंगी तथा सेब इत्यादि, ये सब हो गया। वेरी इंपॉर्टेंट इजी है, एक बार में पढ़ेगा तो हो जाएगा।
फिर भूख और कुपोषण। भाई कुपोषण क्या होता है कि शरीर के लिए आवश्यक संतुलित आहार लंबे समय तक नहीं मिलना ही कुपोषण है। जब अच्छे तरीके से हमें जो विटामिन है, पोषक तत्व वाला जो संतुलित आहार है जब नहीं मिलेगा तो उसको कुपोषण बोलेंगे। और भूख यहाँ पर क्या हो जाएगा कि भूख एक ऐसी अवस्था है जिसमें व्यक्ति लगातार अवधि तक पर्याप्त भोजन नहीं कर पाता है और इसके कारण वह बुनियादी पोषण संबंधी जरूरतों को पूरा नहीं कर पाता है। भूख के मौसमी और पुराने आयाम है, ये हो जाएगा भूख। और मैंने आप लोगों को कुपोषण बता दिया। इसके बाद आगे चलिए, अगला जो प्रश्न है क्या है, प्रदूषण क्या है। प्रदूषण देख लो तो जब आसपास के वातावरण और पर्यावरण स्वच्छ नहीं रहता है तो उसे प्रदूषण कहते हैं। प्रदूषण कई प्रकार के होते हैं, जैसे कि जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, मृदा प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण इत्यादि, ये सब लिख लीजिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर दस देख लीजिए क्या है। क्वेश्चन नंबर दस है कि मानव भूगोल की विषय वस्तु एवं क्षेत्र का वर्णन करें। तो मानव भूगोल मानव जीवन के सभी तत्वों तथा अंतराल जिसके अंतर्गत वे घटित होते हैं के मध्य संबंध की व्याख्या करने का प्रयत्न करती है। इस प्रकार मानव भूगोल की प्रकृति अत्यधिक अंतर विषयक है। पृथ्वी तल पर पाए जाने वाले मानवीय तत्वों को समझने, उनके व्याख्या करने के लिए मानव भूगोल सामाजिक विज्ञानों के सहयोगी विषय जैसे कि सामाजिक विज्ञान, मनोविज्ञान, कल्याण अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र, मानव विज्ञान, इतिहास, महामारी विज्ञान, नगरीय अध्ययन और नियोजन, राजनीतिक विज्ञान, ठीक है। फिर क्या है यहाँ पर है सैन्य, सैन्य विज्ञान, जनांकिकी नगर, ग्रामीण नियोजन, अर्थशास्त्र, संसाधन अर्थशास्त्र, कृषि विज्ञान और औद्योगिक अर्थशास्त्र, ठीक है। फिर आगे है व्यवसायिक, व्यवसायिक अर्थशास्त्र, वाणिज्य, पर्यटन और यात्रा प्रबंधन, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार आदि के साथ घनिष्ठ अंतर्राष्ट्रीय विकसित करती है। ज्ञान के विस्तार के साथ अन्य अन्य उपक्षेत्रों का विकास होता है। देखो भाई यहाँ पर जो सब्जेक्ट है ना, सब्जेक्ट सबके बारे में बताया गया, बस आप लोग यहाँ पर लिख दीजिएगा जो जो सब्जेक्ट आपको आता है याद। ये जो क्वेश्चन नंबर ग्यारह है एक्चुअल में ये वाला जो है वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लिंग अनुपात का वर्णन करना। लिंग अनुपात माने होता है कि स्त्रियों की संख्या बटे पुरुषों की संख्या गुना एक हजार, इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, लिंग अनुपात बोलेंगे। तो प्रति हजार पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या को लिंग अनुपात कहा जाता है। भारत में लिंग अनुपात की गणना करने के निम्नलिखित सूत्र का प्रयोग किया जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट, नोट कर लीजिए, ये सोलह और उन्नीस में पूछा गया, हो सकती है आज के एग्जाम में आप लोगों का पूछ लिया जाए। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर बारह क्या है। क्वेश्चन नंबर बारह है कि भारत में नगरीकरण के कारण उत्पन्न हुई पर्यावरणीय समस्या के बारे में बताइए। तो देखो भाई यहाँ पर क्या क्या है। पहला है नगरीकरण के कारण लोग बड़ी संख्या में फ्रिज खरीद रहे हैं, एयर कंडीशनर खरीद रहे हैं, यहाँ पर मोटर कार खरीद रहे हैं, मोटरसाइकिल खरीद रहे हैं इत्यादि का, ठीक है, इत्यादि का प्रयोग करने लगे हैं, जिससे carbon dioxide, nitrous oxide, C F C chlorofluorocarbon, carbon monoxide का तीव्रता से वायुमंडल में उत्सर्जन हो रहा है। इससे पृथ्वी के औसत तापमान में वृद्धि हो रही है, जो चिंता का विषय है। ये हो गया एक बात। दूसरा क्या है कि नगरीकरण के कारण वनों, यहाँ पर वनों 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 वनों, ठीक है, वनों नहीं वनों, वनों की अंधाधुंध कटाई हो रही है, जिससे शहरों में वृक्षों की संख्या में अत्यधिक कमी हो गई है। वृक्ष वातावरण को शुद्ध करते हैं तथा वातावरण में नमी बनाए रखते हैं। वनों के अभाव में जलवायु में परिवर्तन देखने को मिल रहा है, जो एक भयंकर पर्यावरणीय समस्या है। आप चाहते हैं आप लिख सकते हैं कि इसलिए ना तो समय पर वर्षा हो रही है, ना ही समय पर ठंडा और गर्म लग रहा है। बस ये सब चीज़ आप लोग यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। इसके बाद नगर, नगरीकरण के कारण बड़ी संख्या में उद्योग धंधों का विकास होता है, जहाँ जल का दुरुपयोग होता है। जल के दुरुपयोग से शुद्ध पेयजल के जल स्तर सामान्य से बहुत नीचे चला गया है, जिससे पेयजल का संकट कई मेट्रोपॉलिटन शहरों में हो गया है। या फिर आप लिखिए जिससे पेयजल का संकट कई शहरों में हो गया, इसको नहीं भी लिखिएगा तब भी चलेगा, शहरों में हो गया है, इससे यही लिखिए आप। इसके बाद देखिए भाई अगला जो पॉइंट है क्या है कि शहरों में मोटर कारों, मोटरसाइकिलों, टेंपो, बस इत्यादि के चलने से वातावरण में दूषित गैसों की मात्रा में वृद्धि हो गई है। इसके लिए कारखानों की चिमनियों से निकलने वाला धुआं भी बहुत जिम्मेदार है। इन गैसों के वायुमंडल में मिलने से शुद्ध गैस की मात्रा में कमी हो गई है। आए दिन बीमारियों के शिकार, ठीक है, होने से डॉक्टर हमें सुबह सुबह टहलने की सलाह भी देते हैं, वही चीज लिखा गया है। इसके बाद देखो भाई अगला जो पॉइंट है क्या है कि नगरीकरण के कारण टीवी, लाउड स्पीकरों, मनोरंजन के अन्य साधनों तथा परिवहन के साधनों द्वारा ध्वनि प्रदूषण होता है, जिससे लोगों में चिड़चिड़ापन और बहरेपन की शिकायत बढ़ गई है। आप चाहे तो सिक्स पॉइंट यहाँ पर लिख सकते हैं कि नगरीकरण के कारण क्या हो रहा है, वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, मृदा प्रदूषण इत्यादि हो रहा है। ये एक पॉइंट आप लोग यहाँ पर लिख सकते हैं। तो बस इसी प्रकार से आप लोग लिखिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं कि क्या है कि चाय के लिए आवश्यक भौगोलिक दशाओं की व्याख्या करें। तो चलो भाई एक एक करके बात करते हैं। देखो सबसे पहला पॉइंट क्या है कि चाय की खेती के लिए गर्म और आर्द्र जलवायु की आवश्यकता पड़ती है। मतलब जो जलवायु होगा वह गर्म होना चाहिए और आर्द्र होना चाहिए। चाय के पौधों की जड़ों में वर्षा का पानी एकत्रित नहीं होना चाहिए, यानी कि जो यहाँ पर चाय का जो पौधा रहेगा उसके जड़ के मतलब जड़ में, जड़ के पास वहां पर वर्षा का पानी जमा नहीं होना चाहिए, ये बात बोला गया है। चाय के उत्पादन के लिए डेढ़ सौ सेंटीमीटर से दो सौ सेंटीमीटर तक की वर्षा उपयुक्त है, अगर इतना वर्षा तो काफी है। चाय के पत्तियों के विकास के लिए उच्च आर्द्रता होनी चाहिए। चाय के पौधों के लिए उपजाऊ दोमट मिट्टी का होना आवश्यक है, इसमें दोमट मिट्टी होना चाहिए जिसमें ह्यूमस की मात्रा अधिक होनी चाहिए। चाय की खेती के लिए खुली धूप का होना आवश्यक है, मतलब इसमें खुली धूप भी होना चाहिए, जैसे कि यहाँ पर लिखा गया है। आगे चलिए अगला पॉइंट यहाँ पर क्या देख सकते हैं, चाय एक बागानी फसल है। बागान की मिट्टी की उर्वरता बनाए रखने के लिए नाइट्रोजन युक्त उर्वरक डालने की आवश्यकता होती है, ठीक है, मतलब उसमें जो उर्वरक होगा वो नाइट्रोजन युक्त देना चाहिए। चाय के पौधों को लगाने तथा चाय के पत्तियों को तोड़ने के लिए सस्ते मजदूरों की आवश्यकता पड़ती है, और इसमें जो मजदूर होंगे वो सस्ते मजदूर मिलने चाहिए, ठीक है। विशेष रूप से इस कार्य में स्त्रियां और आ, लड़कियों को लगाया जाता है। तो भाई ये हो गया हमारा पहला वाला क्वेश्चन का आंसर। और पहला वाला जो क्वेश्चन है ना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही वाला है, यानी ये जो चाय वाला है, चाय वाला सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद हमारा कपास वाला और चावल वाला, ये तीन हमारा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। गेहूं वाला उतना नहीं पूछा जाता है, लेकिन फिर भी आप लोग कर लीजिए, कभी कभार पूछा जाता है। लेकिन चाय, चावल और कपास वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और वायरल वाला क्वेश्चन है। इसके बाद भाई हमारे पास जो अगला जो यहाँ पर प्रश्न है देख लो क्या है, क्वेश्चन नंबर दो यहाँ पर क्या दिया गया कि भारत में चावल के उत्पादन के लिए अनुकूल भौगोलिक दशाओं को लिखें। अब चावल के बारे में बातचीत हो रहा है तो भारत में चावल की कृषि प्राचीन काल से हो रही है। भारत को चावल की जन्मभूमि माना जाता है। चावल भारत का मुख्य खाद्यान्न है, यानी भारत के जो अधिकतर लोग हैं जो चावल को ही खाते हैं। विश्व का लगभग 21 प्रतिशत चावल भारत उत्पन्न करता है। देखो पूरे विश्व में 21 प्रतिशत जो चावल है भारत से ही मतलब उत्पन्न होता है और भारत में पश्चिम बंगाल में सबसे ज्यादा चावल का उत्पादन होता है, इस बात का भी याद रखिएगा। देख लो भाई यहाँ पर क्या क्या भौगोलिक यहाँ पर दशा होनी चाहिए। आप चाहे यहाँ पर स्टार बना बना के लिखिए या फिर एक दो तीन चार इस प्रकार से पॉइंट बना बना के लिखिए, कोई दिक्कत नहीं है। चावल की खेती वर्षा ऋतु में होती है, पहला बात, क्योंकि चावल की खेती के लिए हमें बहुत अधिक मात्रा में पानी की आवश्यकता होती है, मतलब इसमें चावल की खेती के लिए बहुत ही अधिक मात्रा में पानी चाहिए, इसलिए इसका जो मतलब उत्पादन होता है वर्षा ऋतु में होता है। चावल की खेती के लिए अधिकतम जो वर्षा होनी चाहिए 100 सेंटीमीटर होना चाहिए, तो अधिकतम तापमान 25 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। देखिए मैक्सिमम अगर यहाँ पर वर्षा का बात करें तो 100 सेंटीमीटर होना चाहिए और तापमान यहाँ पर 25 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। चावल की खेती के लिए जलोढ़ मिट्टी सबसे अच्छी मानी जाती है तथा खेत समतल होना चाहिए। देखिए मिट्टी जलोढ़ होना चाहिए, खेत समतल होना चाहिए। भारत में अधिकतर लोग चावल ही खाते हैं। विश्व का चावल उत्पादक पहला देश चीन है तथा दूसरे नंबर पर हमारा भारत है। सबसे ज्यादा जो मतलब देखिए चीन में, ठीक है, यहाँ पर सबसे ज्यादा चीन में चावल का उत्पादन होता है। दूसरे नंबर पर हमारा आता है भारत, और भारत में सबसे ज्यादा चावल का उत्पादन होता है पश्चिम बंगाल में। हमारे देश में चावल की खेती पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, बिहार इत्यादि में अधिक मात्रा में होता है। नोट करते चलिए एक एक करके हर एक पॉइंट्स को। आगे बढ़ते हैं, आगे चलिए। अगला क्वेश्चन देखो भाई, कपास से रिलेटेड है। कपास वाला भी वेरी इंपॉर्टेंट है, देख लीजिए। कपास उत्पादन के लिए अनुकूल दशाओं का वर्णन करें तो इसके उत्पादन के लिए निम्नलिखित भौगोलिक दशाएं आवश्यक होती है। इसके की जगह पे आप चलिए हम कपास भी लिख सकते हैं कि कपास के उत्पादन, ठीक है, कपास के उत्पादन के लिए निम्नलिखित भौगोलिक दशाएं आवश्यक है। क्या क्या भाई, पहला देखो तापमान, तापमान कितना होना चाहिए, तो कपास उत्पादन के लिए 20 डिग्री सेल्सियस या फिर 20 डिग्री सेंटीग्रेड से 30 डिग्री सेंटीग्रेड के मध्य तापमान होना चाहिए, यानी कि 20 डिग्री सेल्सियस से 30 डिग्री सेल्सियस तक हमारा तापमान होना चाहिए। चमकीली धूप कपास के लिए अत्यंत लाभप्रद होती है। जो चमकीला जो धूप होता है भाई कपास के लिए वेरी वेरी एकदम इंपॉर्टेंट है, बहुत जरूरी है। वर्षा देख लो भाई, वर्षा कितना होना चाहिए, तो कपास की कृषि के लिए पचास, पचास से पचहत्तर सेंटीमीटर के मध्य की वार्षिक वर्षा उपस्थित है, उपयुक्त है। मतलब 50 से 75, मतलब 50 सेंटीमीटर से 75 सेंटीमीटर के बीच का अगर वर्षा अगर मिलता है तो भाई कपास के लिए सबसे बेस्ट है। फसल पकने से पूर्व और फसल पकने के समय बादल रहित मौसम की आवश्यकता होती है। फसल पकने से पहले और फसल, फसल पकने के समय, ठीक है, यहाँ पर बादल रहित यानी कि बादल नहीं होना चाहिए भाई, उस प्रकार का मौसम होता है तो सबसे अच्छा है। मिट्टी का बात करा जाए तो कपास के लिए मिट्टी किस प्रकार का होना चाहिए, तो कपास के लिए चूने के अंश सहित उपजाऊ मिट्टी उत्तम मानी जाती है। भारत में लावायुक्त काली मिट्टी तथा दोमट मिट्टी पर कपास की खेती प्रधानता से की जाती है। देखो भाई कपास के लिए जो सबसे बेस्ट जो मृदा है भाई काली मृदा, काली मिट्टी में सबसे अधिक अच्छा एकदम कपास हमारा होता है, तो काली मिट्टी बोलिएगा, यहाँ पर आप लोग बोल सकते हैं, कोई इशू नहीं है। तो काली मिट्टी में जो कपास होता है बहुत ही अच्छे तरीके से होता है। इसके बाद जो अगला पॉइंट है भाई सस्ते श्रमिक, यानी जो श्रमिक होंगे, जो लेबर होंगे, मतलब सस्ता वाला मिलना चाहिए। तो कपास से रेशे चुनने के लिए सस्ते श्रमिकों विशेष रूप से महिलाओं की आवश्यकता होती है, जो कि हमारा चाय में भी उसी प्रकार से था और यहाँ पर भी हमारा वैसा ही है।
इसके अतिरिक्त कपास के लिए समय समय पर सिंचाई सुविधा भी मिलती रहनी चाहिए, सिंचाई के लिए भी अच्छा सुविधा होना चाहिए। साथ ही कपास की कृषि के लिए कृत्रिम खादों की भी आवश्यकता होती है, जो कृत्रिम जो खाद होते हैं, कृत्रिम खाद का भी इसमें आवश्यकता पड़ जाता है। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री का प्यारा सा सुंदर सा राइट सा आंसर। इसके बाद आगे चलते हैं भाई, देख लेते हैं गेहूं। क्या देख लेते हैं? गेहूं। देख लो गेहूं के लिए यहाँ पर क्या क्या क्राइटेरिया है। पहला बात करते हैं तापमान। तो गेहूं को बोते समय 10 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान होना चाहिए, वृद्धि के समय 15, ठीक है, 15 से 20 सेंटीग्रेड, पकते समय 20 से 25 सेंटीमीटर के तापक्रम या फिर तापमान आदर्श होते हैं। फसल के पकते समय आसमान साफ तथा चमकीली धूप होनी चाहिए। देखो भाई यहाँ पर साफ साफ बोला गया है कि जब फसल को बोएंगे यानी गेहूं को जब बोएंगे तो उस टाइम तापमान होना चाहिए 10 डिग्री सेल्सियस। कितना होना चाहिए? 10 डिग्री सेल्सियस। जब गेहूं हमारा बढ़ेगा यानी जब गेहूं में वृद्धि होगा तब इसका तापमान 15 डिग्री सेल्सियस से 20 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। ये एक बात हो गया। इसके बाद जब ये पकेगा, पकते समय इसका तापमान 20 डिग्री सेल्सियस से 25 डिग्री सेल्सियस तक होना चाहिए, जो कि यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है, कोई दिक्कत नहीं है। आ, फसल के पकते समय आसमान अगर साफ होता है और अगर चमकीली धूप मिल जाता है तो भाई गेहूं के लिए एकदम बल्ले बल्ले है, ठीक है। फिर वर्षा का बात करा जाए तो 25 सेंटीमीटर से 100 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा प्राप्त करने वाले क्षेत्र गेहूं की कृषि के लिए उपयुक्त माने जाते हैं। 100 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में गेहूं की फसल, ठीक है, नष्ट हो जाती है। देखिए अगर जहां पर 100 सेंटीमीटर से अगर अधिक वर्षा जहां पर हो जाता है तो वहां पर गेहूं का फसल नष्ट हो जाता है, बर्बाद हो जाता है। यानी अधिक बरसात जब हो जाता है तो गेहूं का फसल नष्ट हो जाता है, इस बात का ध्यान रखिए। इसके बाद देखो भाई अगला जो पॉइंट है मृदा। मृदा के लिए क्या है देख लो यहाँ पर, तो क्या है कि मृदा गेहूं की कृषि विभिन्न प्रकार की मिट्टियों में की जा सकती है, परंतु इसकी कृषि के लिए दोमट, बलुई दोमट एवं काली मिट्टी अधिक उपयुक्त होती है। दोमट मृदा, बलुई दोमट और जो काली मिट्टी होता है गेहूं के लिए बेस्ट है। धरातल कैसा होना चाहिए? तो गेहूं की कृषि के लिए समतल एवं उपयुक्त जल निकासी वाली भूमि होनी चाहिए। पहला बात तो भूमि समतल होना चाहिए और जल आसानी से निकले, ठीक है, इस प्रकार का भूमि वहां पर होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए अगला जो पॉइंट है, ठीक है, और ये हमारा इसका लास्ट पॉइंट है, लास्ट क्वेश्चन का लास्ट पॉइंट, फिफ्थ नंबर वाला देख लो भाई, श्रम। गेहूं की कृषि के लिए अधिक श्रम की आवश्यकता होती है, लेकिन वर्तमान में बढ़ते हुए यंत्रीकरण ने इसकी कृषि में श्रम के महत्व को कम कर दिया है। देखो भाई गेहूं के कृषि के लिए जो श्रम है बहुत ही अधिक मात्रा में चाहिए, लेकिन जिस प्रकार से अभी आ, कई प्रकार के मशीनरी जो यहाँ पर आ रहे हैं, मशीन आ रहे हैं, इससे क्या हो रहा है कि श्रम बहुत ही कम हो चुका है। तो बस ये रहा हमारा प्यारा सा सुंदर सा आंसर। क्या है कि परिवहन एवं संचार के बीच आप प्रभेद दर्शाएं, मतलब दोनों के बीच में क्या अंतर होता है ये चीज बताना है। देखो भाई जो परिवहन होता है ना, परिवहन में क्या होता है कि वस्तु या फिर यात्रियों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक मतलब या फिर हम लोग ले जाते हैं या फिर लाया जाता है, ये बात हो गया। और संचार में क्या होता है कि संदेश या फिर समाचार को एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाया जाता है, बस यही चीज हुआ हमारा परिवहन और संचार। लिखा गया कि वस्तु या यात्रियों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक लाना या ले जाना परिवहन कहलाता है। संदेश या समाचार को एक जगह से दूसरी जगह भेजना संचार कहलाता है, ये हो जाएगा। आप चाहे तो यहाँ पर एक तो जबकि लिख सकते हैं, जबकि लिख दीजिएगा थोड़ा ज्यादा पढ़ने में अच्छा लगेगा, जबकि लिख दीजिए।
अगला प्रश्न कि बंधुआ मजदूरी से आप क्या समझते हैं? देखिए भाई, इस प्रकार की मजदूरी में क्या होता है कि पहले तो लोन ले लेता है और जो लोन होता है, जो ऋण होता है, उसको चुकाने के लिए क्या करता है, जिसके पास वो लोन लेता है उसके वहां पर काम करता है, श्रम करता है, उनको सेवा देता है, इसी को बंधुआ मजदूर बोला जाता है। वह व्यक्ति जो लिए हुए ऋण को चुकाने के बदले ऋणदाता के लिए श्रम करता है या सेवाएं देता है, बंधुआ मजदूर कहलाता है। ठीक है, बंधुआ मजदूरी हो गया। इसके बाद अगला जो प्रश्न है क्वेश्चन नंबर तीन, यहाँ पर क्या है देखो कि महामार्ग क्या है? तो किसी देश के मुख्य नगरों को जोड़ने वाली पक्की सड़कों को महामार्ग कहा जाता है। देश के भीतर राज्यों की राजधानियों तक पहुंचने वाली सड़कें भी महामार्ग के अंतर्गत आती है। ये हो जाएगा महामार्ग। खाद्य सुरक्षा से आप क्या समझते हैं? तो खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखने की विधि को खाद्य सुरक्षा कहा जाता है, जिसे चावल, गेहूं, फल, सब्जी, भूमि की सुरक्षा, ये सब हो जाएगा, इसी को हम लोग बोलेंगे खाद्य सुरक्षा। क्वेश्चन नंबर सिक्स भाई देख लो यहाँ पर क्या है कि पेट्रोकेमिकल उद्योग क्या है? तो पेट्रोकेमिकल उद्योग किसको बोला जाता है? तो यहाँ पर यहाँ पर हो जाएगा कि ऐसे उद्योग जो कोयला, प्राकृतिक गैस या पेट्रोल पर निर्भर करते हैं उन्हें पेट्रोकेमिकल उद्योग कहते हैं। उसी को क्या बोला जाता है? पेट्रोकेमिकल उद्योग बोला जाता है। नोट डाउन कर लीजिए। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सात क्या है कि जनसंख्या घनत्व क्या है? तो इसका उत्तर हो जाएगा किसी भौगोलिक क्षेत्र में रहने वाले लोगों की संख्या को जनसंख्या घनत्व कहते हैं। देखिए जनसंख्या घनत्व को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, आप यहाँ पर लिख दीजिएगा, ठीक है, यहाँ पर लिख दीजिएगा आप लोग कि जनसंख्या घनत्व, जनसंख्या घनत्व बराबर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा हमारा कुल जनसंख्या बटा कुल क्षेत्रफल। क्या हो जाएगा भाई? कुल जनसंख्या बटा कुल क्षेत्रफल, इसी को हम लोग बोलते हैं जनसंख्या घनत्व। नोट डाउन कर लीजिए, हर एक चीज को लिख लीजिए, अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए। ये हो गया जनसंख्या घनत्व। आगे बढ़ते हैं, आगे चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ हमारे पास क्या है कि सूचना प्रौद्योगिकी से आप क्या समझते हैं? तो देखो भाई, सूचना प्रौद्योगिकी दो शब्दों से मिलकर बना है, एक तो सूचना से और दूसरा प्रौद्योगिकी से। सूचना का तात्पर्य है तथ्य, ज्ञान और जानकारी, और प्रौद्योगिकी का अर्थ वह तकनीक जो सूचना को व्यवस्थित कर संप्रेषण योग्य बनाती है, मतलब अच्छे तरीके से उसको अरेंज करके एक मतलब एक अच्छे वे में उनको पहुंचाता है एक जगह से दूसरे जगह तक। अतः सूचना प्रौद्योगिकी वह प्रौद्योगिकी है जिसके द्वारा हम सूचना की विभिन्न प्रक्रियाओं में वर्तमान तकनीकी का प्रयोग कर सूचना के उपयोग और आवश्यकता को बढ़ा सकते हैं। सूचना प्रौद्योगिकी के द्वारा कोई संदेश, तस्वीर या विचार एक स्थान से विश्व के किसी दूसरे स्थान पर कम से कम समय में भेजे जा सकते हैं। तो ये हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर आठ का प्यारा सा सुंदर सा आंसर। आगे चलिए, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ देख लेते हैं क्या है, देख लो। क्वेश्चन नंबर नौ है कि भारत में कृषि के नवीनतम विकास का वर्णन करें। तो इसका आंसर क्या क्या होगा देखो यहाँ पर कि भारत में कृषि नवीनतम विकास की ओर अग्रसर है। इस पद्धति में खेतों का आकार माध्यम किया जा रहा है। यहाँ पर खेतों का जो आकार है पहले तो छोटा था, लेकिन अब यहाँ पर माध्यम किया जा रहा है। नवीनतम विकास की पद्धति अपनाने से कृषक धनी हो गए हैं और वे अब अधिक निवेश करने में समर्थ है। अब देखिए जब से मतलब यहाँ पर जो नए नया जो तरीका है किसान मतलब किसान से रिलेटेड मतलब कृषि का जो नया नया तरीका है, जब किसान इसको अपना रहा है तो वो थोड़े मतलब अच्छे पैसे कमा रहे हैं, थोड़ा धनी हो रहे हैं और आगे अच्छे तरीके से निवेश भी कर रहे हैं।
रासायनिक उर्वरक, मशीनरी, ट्यूबवेल तथा आधुनिक यंत्रों का अधिक प्रयोग होता है। हरित क्रांति के अंतर्गत पंजाब तथा हरियाणा में अधिक गेहूं उपजाई गई उपजाई गई। चावल के क्षेत्र में विशेष वृद्धि हुई है, जबकि यहाँ वार्षिक वर्षा एक सेंटीमीटर से भी कम है। इन राज्यों में उच्च उत्पादकता है, प्रति हेक्टेयर पंद्रह किलोमीटर से भी अधिक है। इन्हें चावल का कटोरा कहते हैं। ये बात हो गया यहाँ पर। आगे चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर दस यहाँ पर क्या दिया गया देख लीजिए कि भारत के किन क्षेत्रों में जनसंख्या का घनत्व अत्यधिक है और क्यों। तो भारत के उत्तरी मैदान में पश्चिम बंगाल तक जनसंख्या का घनत्व अधिक है। हुगली, हावड़ा, उत्तरी चौबीस परगना, नदिया, मुर्शिदाबाद, माही, कानपुर, बंगलोर, वैशाली, मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी, सिवान, कूच बिहार, देवरिया, गोरखपुर, जौनपुर तथा बलिया आदि जिलों में 700 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से अधिक घनत्व पाया जाता है। देखिए यहाँ पर मैंने इतना नाम बताया, अगर आप एक दो नाम भूल भी जाते हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। कोई जरूरी नहीं कि यहाँ पर जिस प्रकार से लिखा गया वैसे आप लोगों को लिखना, कोई जरूरी नहीं है। केरल और दिल्ली में भी जनसंख्या घनत्व जनसंख्या घनत्व अधिक है। कुछ बड़े नगरों का जनसंख्या घनत्व इस प्रकार है, जैसे कोलकाता का तेईस हजार छह सौ उनहत्तर व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, चेन्नई का इक्कीस हजार आठ सौ ग्यारह है, मुंबई का सोलह हजार एक सौ चौंतीस है, हैदराबाद का चौदह हजार दो सौ अड़तालीस है, दिल्ली का छह हजार तीन सौ उन्नीस है, चंडीगढ़ का पाँच हजार छह सौ बीस है व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर रहते हैं। इसके कई कारण हैं, क्या क्या कारण है भाई देख लो, एक करके कारण बात करते हैं। ये है धरातल की बनावट, अच्छी जलवायु, अत्यधिक जलापूर्ति, उद्योग धंधों का विकास, यातायात के साधन, रोजगार की उपलब्धता आदि। इसके अन्य कारक है शांति एवं सुरक्षा, शिक्षा के केंद्र, तीर्थ स्थल, पर्यटन केंद्र इत्यादि। ठीक है, ऊपर बने क्षेत्रों में उपयुक्त कारकों में कोई ना कोई है, कहीं शिक्षा केंद्र है तो कहीं उद्योगों का विकसित रूप है, जिससे लोग लोगों, ठीक है, क्या जिससे लोग, ठीक है, वहां आकर, वहां आकर, आकर लीजिए, आकर मिल जाता है। ये बात हो जाएगा यहाँ पर। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को चलते हैं। अगला प्रश्न देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह के भाई के मानव विकास से आप क्या समझते हैं? तो विकास एक निरंतर चलने वाली वह प्रक्रिया है जो गर्भधारण से लेकर मृत्यु तक चलती रहती है। मानव के जीवन काल में आए विभिन्न प्रकार के परिवर्तनों को सामान्य भाषा में विकास के नाम से जाना जाता है। विकास की प्रक्रिया में शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, भावनात्मक आदि पहलू सम्मिलित है। मनुष्य के जीवन में प्रगति की राह में होने वाले कर्मिक परिवर्तनों को मानव विकास की संज्ञा दी गई है। ये हो जाएगा मानव विकास। अगला प्रश्न भाई क्या है देख लो कि मानव भूगोल की परिभाषा, मानव भूगोल को परिभाषित करें। तो मानव भूगोल का डेफिनेशन क्या है? मानव भूगोल भूगोल की प्रमुख शाखा है जिसके अंतर्गत मानव की उत्पत्ति से लेकर वर्तमान समय तक उसके पर्यावरण के साथ संबंधों का अध्ययन किया जाता है। जब मनुष्य का जन्म होता है उस समय से लेकर वर्तमान समय तक का जो भी पर्यावरण और मनुष्य के बीच का जो रिलेशन होता है उसी चीज का अध्ययन किया जाता है। अगला प्रश्न है भाई, निजीकरण से आप क्या समझते हैं? निजीकरण मतलब क्या हो जाएगा? किसी उद्योग को सार्वजनिक क्षेत्र से निजी क्षेत्र में स्थानांतरित करने की प्रक्रिया को निजीकरण बोला जाता है। निर्यात एवं आयात में क्या अंतर है भाई? तो विदेशी व्यापार के अंतर्गत निर्यात एवं आयात व्यापार होता है। निर्यात व्यापार के अंतर्गत एक देश दूसरे देश को माल को भेजता है, जबकि आयात व्यापार के अंतर्गत एक देश दूसरे देश से माल मंगाता है। अतः निर्यात और आयात व्यापार में अंतर है। यही भाई यहाँ पर है, देख लो कि एक माल को मंगाता है तो एक माल को भेजता है। इसके बाद जो अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या है कि गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत का वर्णन करें। तो यहाँ पर देख लो गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत में सबसे पहला है पवन ऊर्जा, बहती वायु से उत्पन्न की गई ऊर्जा को पवन ऊर्जा कहते हैं। यह ऊर्जा प्रकृति पर निर्भर रहती है और यह कभी न खत्म होने वाली ऊर्जा होती है। इसके बाद भाई आगे देख लो, इसके बाद हमें यहाँ पर है बायोगैस। क्या है? बायोगैस। तो जीवों के उत्सर्जित पदार्थों में उद्योगों के अवशिष्ट से बायोगैस बनाई जाती है, जो ऊर्जा का अच्छा स्रोत है। ज्वारीय ऊर्जा, समुद्री लहरें एवं ज्वार भाटे से बिजली का उत्पादन किया जाता है। भूतापीय ऊर्जा, यह ऊर्जा गर्म पानी के प्राकृतिक झरने या तालाब से संयंत्र लगाकर प्राप्त की जाती है। इसी तरह कचरे से भी ऊर्जा उत्पन्न की जा रही है। तो ये हो जाएगा इसका आंसर कि पनामा नहर मार्ग का वर्णन करें तो इसका आंसर होगा कि पनामा नहर मार्ग प्रशांत महासागर तथा अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। देखिए सबसे पहला बात, ये जो पनामा नहर मार्ग है ये प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। इस नहर की कुल लंबाई बिरासी किलोमीटर, औसत चौड़ाई 90 मीटर, न्यूनतम ऊंचाई 12 मीटर के आसपास है। तो ये हो जाएगा इसका आंसर। इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर दो क्या है कि एकाकी बस्तियों का वर्णन करें। तो ये बस्तियां सुदूर वनों में एकाकी झोपड़ी या कुछ झोपड़ियों के समूह के रूप में पाई जाती है। गंगा के मध्यवर्ती और निचले मैदान, छत्तीसगढ़ और हिमालय की निचली घाटियों में ये प्राय पाई जाती है। तो ये हो जाएगा एकाकी बस्ती का यहाँ पर आंसर। आगे चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन तीन यहाँ पर क्या है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ग्रामीण बस्तियों एवं नगरीय बस्तियों में क्या अंतर है। आप चाहे तो इस क्वेश्चन के आंसर को इस प्रकार से आप यहाँ पर लिख सकते हैं। एक साइड में आप यहाँ पर ग्रामीण बस्तियां लिख सकते हैं और एक साइड में आप यहाँ पर नगरीय बस्तियां लिख सकते हैं। इसका एक पॉइंट लिखिए, फिर इसका एक पॉइंट लिखिए, फिर इसका एक पॉइंट लिखिए, फिर इसका एक पॉइंट एक पॉइंट लिखिए, फिर इसका एक पॉइंट लिखिए, इसका एक पॉइंट लिखिए। इस प्रकार से आप लोग यहाँ पर कर सकते हैं भाई, ठीक है। तो खैर कोई नहीं, चलिए यहाँ पर मैं आपको समझा दूं। देखिए ग्रामीण बस्तियां के बारे में देख लीजिए। पहला क्या है कि ग्रामीण बस्तियों में जनसंख्या और जनघनत्व बहुत ही कम होता है। यानी जो ग्रामीण बस्तियां जो होती है इसमें जो जनसंख्या जो जनघनत्व होता है बहुत ही कम होता है। ग्रामीण बस्तियां छोटी होती है। जो ग्रामीण बस्तियां जो होती है ये क्या होती है, छोटी होती है। इनके निवासियों का व्यवसाय कृषि, पशुचारण, आखेट खनन इत्यादि होता है। मतलब जो ग्रामीण क्षेत्रों के जो निवासी होते हैं इनका जो व्यवसाय है, जो काम है, क्या क्या है, कृषि है, पशुचारण है, आखेट है, खनन है, ये सब है। यहाँ के निवासी प्राथमिक क्रियाकलापों के द्वारा जीविकोपार्जन करते हैं। यानी इसके जो निवासी है भाई ये क्या करते हैं, जो प्राथमिक क्रियाकलाप है उसी के तहत अपने जीवन को जीते हैं। अगला है यहाँ पर कि गांव में परिवहन सुविधाएं अत्यंत पिछड़ी तथा पुरानी होती है, जैसे कि कच्ची सड़क, बैलगाड़ी इत्यादि होते हैं। गांव में उच्च सेवाओं का अभाव होता है। ऐसी सेवाएं यदि है भी तो ये प्राथमिक स्तर की होती है, जैसे कि प्राथमिक और माध्यमिक विद्यालय। अगला है नगरीय बस्तियां। नगरीय बस्तियों में जनसंख्या का जनसंख्या और जनघनत्व अधिक होता है। इसमें जनसंख्या भी अधिक होता है, जनघनत्व भी अधिक होता है। नगरीय बस्तियां आकार में बड़ी होती है, इसका जो आकार होता है साइज भी इसका बड़ा होता है। फिर आगे देखिए यहाँ पर, आगे यहाँ पर तीसरा पॉइंट यहाँ पर क्या दिया गया आप लोग देख सकते हैं नगरवासियों के व्यवसाय उद्योग होते हैं, परिवहन होते हैं, व्यापार होते हैं, उच्च सेवाएं होती है। यहाँ के अधिकतर निवासी द्वितीयक, तृतीयक और चतुर्थ श्रेणी के क्रियाकलापों में संलग्न रहकर अपनी जीविका का उपार्जन करते हैं। देखिए पहला वाला जो ग्रामीण वाला जो लोग प्राथमिक क्रियाकलाप के अंतर्गत अपने जीवन को जीते हैं और इन लोग द्वितीय, तृतीय और चतुर्थ सभी के सभी मतलब ये सभी क्रियाकलापों के अंतर्गत अपने जीवन को जीते हैं। नगरों में परिवहन सुविधाएं क्या है, अधिकाधिक तथा विकसित होती है, जैसे सड़क और रेल मार्ग। नगरों में उच्च सेवाएं सुलभ रहती है, जैसे कि यहाँ पर विद्यालय, महाविद्यालय और विश्वविद्यालय इत्यादि। ये हो जाएगा इसका आंसर। आगे चलिए, आगे बढ़िए। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार यहाँ पर क्या आप लोग देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर चार यहाँ पर दिया गया कि भारत में चावल के उत्पादन के लिए अनुकूल भौगोलिक दशाओं का लिखें। चावल के उत्पादन के लिए क्या क्या जरूरी है? तो भारत में चावल की कृषि प्राचीन काल से ही हो रही है। भारत को चावल की जन्मभूमि माना जाता है। चावल भारत का प्रमुख खाद्यान्न है। देखिए यहाँ पर भारत जो देश है इसमें हर एक लोग क्या करते हैं भाई, चावल खाते हैं, तो आप लोगों को भी पता है। फिर आगे की विश्व का लगभग 21% चावल भारत उत्पन्न करता है। देखिए पूरे विश्व का अगर बात करें तो पूरे विश्व का 21% जो चावल होता है भारत अकेले उत्पादन करता है। भारत में चावल के उत्पादन के लिए अनुकूल भौगोलिक दशाएं कुछ इस प्रकार से आप लोग देख लीजिए। यहाँ पर एक एक करके मैं आपको समझाता हूँ। देखिए यहाँ पर पहला यहाँ पर क्या दिया गया आप लोग देख सकते हैं। सबसे पहला पॉइंट है यहाँ पर कि चावल की खेती वर्षा ऋतु में होती है, क्योंकि चावल की खेती के लिए हमें बहुत अधिक मात्रा में पानी की आवश्यकता होती है। मतलब इसमें भाई बहुत ही अधिक मात्रा में पानी चाहिए। चावल की खेती के लिए अधिकतम वर्षा 100 सेंटीमीटर होना चाहिए तथा अधिकतम तापमान 25 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। देखो भाई यहाँ पर वर्षा 100 सेंटीमीटर लगभग होना चाहिए, ठीक है, और यहाँ पर तापमान लगभग 25 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, ये होना चाहिए मैक्सिमम। चावल की खेती के लिए जलोढ़ मिट्टी सबसे अच्छी मानी जाती है तथा खेत समतल होना चाहिए। बोला जा रहा है जो जलोढ़ मिट्टी होता है, जलोढ़ मृदा है जो है सबसे बेस्ट है, और यहाँ पर खेत क्या होना चाहिए, समतल होना चाहिए। भारत में अधिकतर लोग चावल ही खाते हैं। विश्व का चावल उत्पादक पहला देश चीन है तथा दूसरे नंबर पर हमारा भारत है। हमारे देश में चावल की खेती पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, बिहार इत्यादि में अधिक मात्रा में होता है। ये सब नोट कर लीजिए। फिर आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर यहाँ पर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच यहाँ पर क्या दिया गया कि भारत में कृषि की विशेषताओं का वर्णन करें, यानी कि जो कृषि का जो विशेषता है, क्या क्या गुण है, ये सब चीज यहाँ पर बताना है। देखो भाई यहाँ पर भारत में कृषि की विशेषताएं, पहला पॉइंट क्या है, तो देखिए पहला पॉइंट क्या है कि देश की कृषि खाद्यान्न प्रधान है, क्योंकि विशाल जनसंख्या के लिए भोजन जुटाना मुख्य लक्ष्य है। कुल कृषि उत्पादन में 80% भाग खाद्यान्नों का होता है। देखो भाई यहाँ पर हमारा देश जो भारत है इसमें एक बहुत ही अधिक मात्रा में जनसंख्या है, इनकी विशाल जनसंख्या है और सभी को खाने के लिए कुछ ना कुछ चाहिए। और हमारा जो देश भारत है इसमें बहुत ही अधिक मात्रा में खाद्यान्न मतलब यहाँ पर मतलब यहाँ पर उगाया जाता है। अगर एक्चुअली बोला जाए जितना भी कृषि होता है ना, कृषि का जितना भी उत्पादन होता है उसमें 80 प्रतिशत भाग जो होता है खाद्यान्न का ही होता है, यानी कि खाने का अन्न का ही होता है। इसलिए यहाँ पर इसको आप लोग सबसे पहले नोट कर लीजिए, ये इसका एक विशेषता हो गया। यहाँ पर आप अगर इतना लंबा चौड़ा नहीं लिखिए, आप सिंपल यहाँ पर लिख सकते हैं कि भारत देश में जो कृषि होता है भाई, इसमें अधिक मात्रा में खाद्यान्न का उत्पादन होता है। बस इतना छोटा सा पॉइंट अगर आप लोग लिख देते हैं, इतना बड़ा नहीं लिखने के बजाय अगर आप इतना सा भी लिखेंगे तब भी आपका काम बन जाएगा। इसके बाद आगे देखिए जो हमारा जो दूसरा वाला जो पॉइंट है यहाँ पर क्या है कि भारत की जलवायु की विषमता के कारण यहाँ कई प्रकार की फसलें उगाई जाती है। एक ही खेत में एक साथ अनेक फसलें बोई जाती है। देखो भाई यहाँ पर बोला क्या जा रहा है कि भारत का जो जलवायु है ना, मतलब भारत का एक यहाँ पर विषम टाइप का जलवायु है, मतलब कभी देखिएगा कि कभी ठंडा लगता है तो कभी गर्म लगता है, मतलब मौसम में परिवर्तन होते रहता है, जलवायु में भी परिवर्तन होते रहता है। तो भारत का जो जलवायु है विषम जलवायु है, इसलिए यहाँ पर क्या होता है कि एक खेत में हम लोग अलग अलग टाइप का फसल यहाँ पर हम लोग बो सकते हैं। देश में आज भी कृषि पुराने ढंग से की जाती है। आप देखिएगा कि भारत जो हमारा देश है इसमें पहले जिस प्रकार से खेती होता था, मतलब हल से, ठीक है, जिस प्रकार से जो भी पुराना तरीका था बिल्कुल अभी भी वैसे ही पुराने तरीके से ही हमारा कृषि होता है। मशीनों का प्रयोग ना के बराबर किया जाता है, खाद का प्रयोग कम होती है और कृषक नई वैज्ञानिक विधियों को अपनाने में हिचकते हैं। ठीक है, जो भी नया विधि वगैरह आता है उसको यहाँ पर किसान उसको अपनाना नहीं चाहते हैं, क्योंकि अधिकांश भारतीय ग्रामीण किसान निर्धन और अशिक्षित है। पहला बात तो ये गरीब है जो बड़े बड़े मशीन नहीं खरीद पाते हैं, और दूसरा बात क्या है भाई, वे अशिक्षित है, मतलब पढ़े लिखे नहीं है, उनको उतना आइडिया नहीं है कि किस प्रकार से क्या किया जाए क्या नहीं किया जाए, तो ये सब चीज़ के बारे में उनको उतना आइडिया नहीं है। इसके बाद जो हमारा अगला पॉइंट क्या है कि भारतीय कृषि मानसून पर आधारित है। भारत देश का जो कृषि है ना भाई, ये मानसून पर आधारित है। अगर वर्षा हुआ ठीक ठाक तो फसल भी अच्छा खासा होगा, अगर वर्षा नहीं हुआ ठीक ठाक तो फसल भी अच्छे तरीके से नहीं होगा। जैसे कि इस साल वर्षा ठीक से नहीं हुआ भाई तो फसल भी उतने अच्छे तरीके से नहीं हुआ, तो ये हो जाएगा। इसके बाद अगला पॉइंट क्या है कि भारत में खेतों का आकार छोटा है, इस पर आधुनिक ढंग से कृषि करना कठिन है। देखो भाई यहाँ पर भारत देश में जो खेत होते हैं ना, खेतों का आकार बहुत ही छोटा छोटा होता है, इसलिए यहाँ पर आधुनिक ढंग से हम लोग कृषि भी नहीं कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर जो अगला पॉइंट क्या है कि भारत में गहन कृषि का अभाव है, यानी भारत देश में गहन कृषि नहीं किया जाता है, जिसके चलते कृषि की भूमि अधिक होने के बावजूद भी फसलों का उत्पादन अत्यंत कम, ठीक है, यहाँ पर होता है, कर दीजिए कम होता है। मतलब यहाँ पर बोला ही जा रहा है कि भारत में क्या होता है, गहन कृषि का अभाव है, मतलब यहाँ पर गहन कृषि ना के बराबर होता है। इसके चलते क्या होता है, देखिए भारत में तो भूमि यानी कि जमीन तो बहुत है, लेकिन वहाँ पर फसलों का उत्पादन बहुत ही कम मात्रा में होता है। तो बस यहाँ पर यही चीज आप लोगों को लिखना है। तो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन क्या है कि प्रवास क्या है। देखो ये प्रवास मतलब क्या होता है कि किसी कारणवश व्यक्ति अपने पूर्व निवास स्थान को छोड़कर दूसरे स्थान पर जाकर बसने की प्रक्रिया को प्रवास कहा जाता है। मतलब कोई व्यक्ति है, मान के चलिए भाई किसी भी कारणवश हो, चाहे बेरोजगारी हो, चाहे कोई आपदा आ गया हो, या फिर किसी भी किसी भी प्रकार का कोई संकट आ गया हो, मतलब एक स्थान को छोड़कर अगर वह व्यक्ति दूसरे स्थान पर जाकर बस जाता है, ठीक है, तो इस प्रक्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रवास बोलते हैं। नोट कर लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट है। आगे चलिए, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दो क्या है कि स्वर्ण चतुर्भुज किसे कहते हैं, जिसको हम लोग स्वर्णिम चतुर्भुज भी बोलते हैं। यह व्यापार पर क्या प्रभाव डालता है? तो देखो भाई इसका उत्तर कि स्वर्ण चतुर्भुज राजमार्गों का एक नेटवर्क है जो देश के चार प्रमुख महानगरों को चार दिशाओं, एक हमारा दिल्ली हो गया, एक हमारा चेन्नई, एक कोलकाता, एक मुंबई में जोड़ता है। देखो भाई दिल्ली हमारा उत्तर वाला दिशा, चेन्नई हमारा दक्षिण वाला दिशा, कोलकाता हमारा पूर्व वाला दिशा और मुंबई हमारा पश्चिम वाला दिशा। ये चारों साइड से, चारों दिशाओं से जोड़ता है, जिससे एक चतुर्भुज बन जाता है और इसलिए इसका नाम गोल्डन चतुर्भुज या फिर स्वर्णिम चतुर्भुज है। इसके निर्माण से इन महानगरों के बीच की दूरी में कमी के साथ यातायात यातायात व्यय भी कम हो गया है। पहला बात, जब इसका निर्माण किया गया तो जो भी महानगर के बीच का जो डिस्टेंस था, डिस्टेंस यानी कि दूरी कम हो गया, जिससे जो खर्चा होता था, जो व्यय होता था, ये भी कम होने लगा। यही बात यहाँ पर बोला गया है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन देख लेते हैं भाई। क्वेश्चन नंबर तीन क्या है देख लो आप भी। व्यापार संतुलन से आप क्या समझते हैं? तो देखो व्यापार संतुलन क्या होता है कि किसी भी देश के निर्यात और आयात में अंतर को व्यापार संतुलन कहते हैं। यानी किसी भी देश के भीतर जितना भी इंपोर्ट होगा या फिर जितना भी एक्सपोर्ट होगा, दोनों के बीच का जो डिफरेंस होगा यानी कि जो अंतर होगा, उसी को हम लोग व्यापार संतुलन बोलेंगे। व्यापार संतुलन अनुकूल होने की स्थिति में आयात की तुलना में निर्यात अधिक होता है, यानी कि निर्यात अधिक होगा। व्यापार संतुलन प्रतिकूल होने की स्थिति में निर्यात की तुलना में आयात अधिक होता है। इस बात को आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। आगे चलते हैं, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देख लो भाई, क्वेश्चन नंबर चार यहाँ पर क्या है कि भारत के दो प्रमुख खाद्यान्न फसलों के नाम लिखें एवं उनके उत्पादन एवं वितरण का उल्लेख करें। दो दो खाने का फसल, एक भाई यहाँ पर चलो एक हम लोग चावल एक गेहूं के ऊपर डिस्कस कर लेते हैं। देखो यहाँ पर भारत विश्व का लगभग 11% अनाज उत्पन्न करने वाला विश्व का तीसरा देश है। यहाँ चावल एवं गेहूं दो प्रमुख खाद्य फसलें उपजाई जाती है। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर चावल के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, फिर हम लोग यहाँ पर गेहूं के बारे में भी डिस्कस करेंगे। देखो भाई चावल, चावल भारत की प्रमुख फसल है। देश के लगभग सभी भागों में इसे खाया जाता है। यह उष्णकटिबंधीय आर्द्र फसल है। चावल उत्पादक राज्यों में पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, बिहार, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु तथा पंजाब मुख्य है। ये हो गया चावल का। बात करते हैं थोड़ा सा गेहूं का। भारत में विश्व का 12% गेहूं का उत्पादन होता है। प्रमुख उत्पादक राज्य जैसे उत्तर प्रदेश हो गया, पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, राजस्थान हो गया, बिहार हो गया, ये सब है। इसके अतिरिक्त मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश में भी गेहूं उपजाया जाता है। ये हो गया भाई दो खाद्यान्न फसल, चावल और गेहूं के बारे में हमने डिस्कस कर लिया। इसके बाद थोड़ा आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को चलते हैं। अगला क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है कि संसार में मानव के प्रमुख क्रियाकलापों का वर्णन करें।
यानी एक्चुअल में क्षेत्रक, जैसे प्राथमिक क्षेत्रक, द्वितीय क्षेत्रक, तृतीय क्षेत्रक। तो यहाँ पर क्रियाकलाप यानी कि प्राथमिक क्रियाकलाप, द्वितीय क्रियाकलाप, तृतीय क्रियाकलाप और चतुर्थ क्रियाकलाप के ऊपर भी डिस्कस करेंगे। देखो भाई बात सिंपल है, मान के चलो कि आप किसान हो, क्या हो आप? किसान हो। आपने क्या किया, खेती किया और खेती करके क्या किया भाई, गन्ना को रोपा आपने, गन्ना हुआ, गन्ना का आपने फसल किया। अब ये जो गन्ना हो गया, अब इस गन्ना को क्या करेंगे भाई, आप कोई ले जाएंगे फैक्ट्री, जहां पर इसी गन्ना से या तो चीनी बनेगा या फिर गुड़ बनेगा, ठीक है, या फिर या तो चीनी बनेगा या फिर गुड़ बनेगा। अब ये जो चीनी और ये जो गुड़ बन गया, अब इसको एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाना है, यानी कि एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाना है। तो भाई ले कैसे जाएंगे, तो इसके लिए हमें परिवहन का सहारा लेना पड़ेगा, यानी गाड़ी वगैरह से एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाएंगे। अभी जो गन्ना था, ये जो गन्ना था जिसका हमने क्या किया भाई, प्रकृति, हमें भगवान द्वारा, प्राकृतिक द्वारा जो भी चीज मिला है उसका हमने यूज करा और हमने गन्ना यहाँ पर उपजाया। तो ये जो गन्ना हो गया ये हमारा प्राथमिक क्षेत्र या फिर प्राथमिक क्रियाकलाप के अंतर्गत आया। अब इस गन्ना को जब हमने उद्योग या फिर कोई फैक्ट्री वगैरह ले गए जहां से हमारे चीनी गुड़ बना, तो ये भाई हमारा ये जो प्रक्रिया हुआ इसको हम लोग दूसरा क्रियाकलाप बोलेंगे। अब एक जगह से दूसरे स्थान तक ले जाने के लिए हमने जो परिवहन का यूज करा तो ये हमारा तीसरा क्रियाकलाप हो जाएगा। और इस सब चीज को मैंने यहाँ पर लिखा है कि प्राथमिक क्रियाकलाप, प्राथमिक क्रियाकलाप में वे क्रियाकलाप आते हैं जिनमें प्राकृतिक संसाधनों का सीधा उपयोग कर मनुष्य अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। इसमें क्या करता है भाई, देखो जो मनुष्य होता है ना वह प्राकृतिक संसाधनों का सीधा प्रयोग करता है। जैसे अभी गन्ना, गन्ना तो मनुष्य ने नहीं बनाया है, जो भी मिला प्रकृति से उसको रोपा और फिर गन्ना हुआ। फिर आगे क्या है, जैसे मैं देखो भाई वनों से, वनों से खाद्य संग्रह, आखेट, पशुपालन, मछली पकड़ना तथा उपजाऊ भूभाग में कृषि कार्य, ये सब के सब हमारे प्राथमिक क्रियाकलाप के अंतर्गत आएंगे। द्वितीय क्रियाकलाप देख लो भाई, इसमें प्राकृतिक संसाधनों का सीधा उपयोग न कर उन्हें परिवर्तित कर उपयोग किया जाता है, इसके अंतर्गत उद्योग शामिल है, अभी मैंने आप लोगों को बताया। तृतीय क्रियाकलाप, इसमें प्राथमिक तथा द्वितीय क्रियाकलाप में लगे लोगों की कार्य, कार्य कुशलता बढ़ाने वाले सेवा कार्य आते हैं। यानी तृतीय क्रियाकलाप का जो संबंध है भाई किससे है, तो सेवा से है। किससे है, सेवा से है। जिसमें खुदरा एवं थोक व्यवसाय हो गया, परिवहन हो गया, स्वास्थ्य हो गया, शिक्षा हो गया, शिक्षा संबंधी जो भी कार्य हो गया ये सब आ गया इसमें। ये हो गया तृतीय क्रियाकलाप। इसके बाद भाई आगे देखो चतुर्थ क्रियाकलाप क्या है। चतुर्थ क्रियाकलाप है कि इसमें ज्ञान एवं कुशलता पर आधारित क्रियाकलाप शामिल किए जाते हैं। सूचना एवं संचार के विकास से लोगों को सुविधाएं प्रदान करते हैं तथा कार्य कुशलता बढ़ाते हैं। ये हो जाएगा चतुर्थ क्रियाकलाप के बारे में। अगला प्रश्न है कि पाइपलाइन परिवहन की विशेषता का वर्णन करें। देखो भाई पहला विशेषता क्या है कि पाइपलाइन स्थल तथा जल में कहीं भी बिछाई जा सकती है, इसको आप स्थल में या फिर जल कहीं भी बिछा सकते हैं। इनके रखरखाव का खर्चा कम रहता है, रखरखाव में खर्चा कम आएगा। यह प्रदूषण को रोकने में सहायक, इससे प्रदूषण भी नहीं होता है। ये तरल पदार्थ विशेषकर तेल तथा गैस के लिए उपयुक्त है। ये सब चीज हो गया भाई। आगे देखो आगे क्या है, अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर सात यहाँ पर क्या है भारत में स्थानिक जनसंख्या वितरण की विवेचना कीजिए। पांच प्रकार के, पांच प्रकार से अभी हम लोग इस चीज को डिस्कस करेंगे। जनसंख्या घनत्व को प्रति इकाई क्षेत्रफल क्षेत्रफल पर व्यक्तियों की संख्या द्वारा व्यक्त किया जाता है। देश के भिन्न भिन्न राज्यों में यह अलग अलग है, जिसके कई भौगोलिक कारण है। चलो भाई एक एक करके डिस्कस करते हैं। देख लो यहाँ पर, यहाँ पर देखो एक एक करके देख लो। यहाँ पर जैसे सबसे पहला जो है क्या है कि मध्यम घनत्व वाले क्षेत्र, जो मध्यम घनत्व वाले क्षेत्र होते हैं, इस क्षेत्र में 401 से 600 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर निवास करते हैं। ऐसे राज्यों में पंजाब, हरियाणा तथा तमिलनाडु आते हैं। उच्च घनत्व वाले क्षेत्र, तो इस क्षेत्र में 601 से 800 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर निवास करते हैं। ऐसे राज्यों के अंतर्गत केवल उत्तर प्रदेश का नाम आता है। आगे भाई देखो, आगे देखो गौ नंबर में क्या है कि उच्चतम घनत्व वाले क्षेत्र, इस क्षेत्र में 800 से अधिक व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर निवास करते हैं। इसके अंतर्गत बिहार, चंडीगढ़, दमन द्वीप, दिल्ली, केरल, लक्षद्वीप, पांडिचेरी तथा पश्चिम बंगाल दर्ज किए दर्ज किए जाते हैं, यहाँ पे दिए जाते हैं, मतलब इस सब का नाम इसमें आता है। अत्याधुनिक कम घनत्व वाले क्षेत्र, ये वैसे क्षेत्र है जहां 200 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से भी कम घनत्व है। और इसमें देख लो भाई क्या क्या हमारा राज्य इसमें आता है। ये राज्य है अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, मध्य प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, नागालैंड, राजस्थान, उत्तराखंड, ये सब आता है भाई। इसके बाद है कम घनत्व वाले क्षेत्र, तो ऐसे राज्यों में 201 से 400 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर निवास करते हैं। ऐसे राज्यों में गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, झारखंड, असम है। ये सब हो गया। कि चाय के लिए आवश्यक भौगोलिक दशाओं की व्याख्या करें। देखो भाई, एक तो आप लोगों को चाय कर लेना है और एक आप लोगों को चावल कर लेना है, जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। चाय और चावल, एक आप लोग कपास भी कर सकते हैं। ये तीन चीज अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाय, चावल और कपास। तो अभी हम लोग यहाँ पर सबसे पहले चाय के बारे में देख लेते हैं। तो देख लीजिए यहाँ पर मैंने लिखा है कि चाय उत्पादन के लिए निम्नलिखित भौगोलिक दशाओं का होना आवश्यक है। एक एक करके डिस्कस करते हैं कि यहाँ पर क्या क्या होना चाहिए। सबसे पहला पॉइंट देखते हैं कि चाय की खेती के लिए गर्म और आर्द्र जलवायु की आवश्यकता पड़ती है। तो इसमें हमारा गर्म और आर्द्र जलवायु होना चाहिए। चाय के पौधों की जड़ों में वर्षा का पानी एकत्रित नहीं होना चाहिए। देखिए चाय का जो पौधा होता है उसका जो जड़ होता है वहां पर वर्षा का पानी वहां पर जमा नहीं होना चाहिए। चाय के उत्पादन के लिए 150 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर तक की वर्षा उपयुक्त है। ठीक है, यानी कि 150 सेंटीमीटर से लेकर 200 सेंटीमीटर तक अगर वर्षा तो भाई सफिशिएंट है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे चलिए, आगे क्या है देखिए, अगला जो पॉइंट है कि चाय के पत्तियों के विकास के लिए उच्च आर्द्रता होनी चाहिए। आर्द्रता थोड़ा उच्च होना चाहिए, ज्यादा होना चाहिए। चाय के पौधों के लिए उपजाऊ दोमट मिट्टी का होना आवश्यक है, जिसमें ह्यूमस की मात्रा अधिक होनी चाहिए। ये बात हो गया। चाय की खेती के लिए खुली धूप का होना आवश्यक है, मतलब एक मतलब खुला एरिया होना चाहिए, खुला धूप वहां पर मिलना चाहिए, जो चाय की खेती के लिए एकदम बेस्ट है। आगे क्या है, चाय एक बागानी फसल है। बागान की मिट्टी की उर्वरता बनाए रखने के लिए नाइट्रोजन युक्त उर्वरक डालने की आवश्यकता होती है। चाय के पौधों को उगाने तथा चाय की पत्तियों को तोड़ने के लिए सस्ते मजदूरों की आवश्यकता पड़ती है। विशेष रूप से इस कार्यों में स्त्रियां और लड़कियों को लगाया जाता है। यह हो गया हमारा इसका आंसर वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, नोट कर लीजिए, देख लीजिए। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की ओर चलते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू हमारे पास क्या है कि जनसंख्या के वितरण को प्रभावित करने वाले कारकों का उल्लेख करें। जनसंख्या के वितरण को प्रभावित करने वाले कारक क्या क्या है? सबसे पहला है हमारा भौगोलिक कारक। भौगोलिक कारक देख लेते हैं। भौगोलिक कारक के अंतर्गत है हमारा सबसे पहला जल की उपलब्धता। देखो भाई, जहां पर जल एकदम आसानी से मिलेगा, जो लोग रहेंगे ना वही जगह पर रहना ज़्यादा पसंद करेंगे, क्योंकि वहाँ पर उनको जल एकदम आसानी से मिल जाएगा, चाहे कृषि करने के लिए हो, चाहे पीने के लिए हो, नहाने के लिए हो, किसी भी चलते हो। तो मैंने लिखा कि जल की उपलब्धता, लोग उन क्षेत्रों में बसने को प्राथमिकता देते हैं जहां जल आसानी से उपलब्ध होता है। भू आकृतियां, उबड़ खाबड़ और उच्च भूमियों की तुलना में लोग समतल और मैदानी भागों में अधिक निवास करते हैं। देखिए, जो उबड़ खाबड़ जो इलाका है, जो पर्वत या फिर पहाड़ी वाला जो इलाका है, वे सब जगह पर लोग रहना उतना ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं, बल्कि जो समतल जो होता है, जो मैदानी भाग है, ये सब जगह में लोग रहना ज़्यादा पसंद करते हैं। आगे चलिए, थर्ड नंबर में क्या है, जलवायु। देखिए, अगर जलवायु जहाँ पर अच्छा रहेगा, जो हमारे लिए अनुकूल हो, वैसे जलवायु में हम लोग रहना पसंद करेंगे। तो वही चीज़ लिखा गया है कि विषम जलवायु की तुलना में सम जलवायु प्रदेशों में जनसंख्या का उच्च घनत्व पाया जाता है। जहाँ पर अच्छा जलवायु होगा भाई, जनसंख्या भी वहीं पर अधिक मात्रा में पाया जाएगा। उपजाऊ मृदाएं, उपजाऊ मृदाएं कृषि कार्यों के लिए आवश्यक है, अतः बंजर भूमियों की तुलना में उपजाऊ भूमियों में अधिक जनसंख्या निवास करती है। जो देखो भाई, जो बंजर भूमि है वहां पर अधिक जनसंख्या निवास नहीं करेंगे, बल्कि जो उपजाऊ भूमि है वहां पर अधिक मात्रा में जनसंख्या निवास करेंगे। आर्थिक कारक देख लेते हैं कि किसी नगर की अच्छी सुविधाएं लोगों को नगरों की ओर खींचते हैं। जिस नगर की सुविधाएं बहुत ही अच्छी होगी, जहां पर हर एक चीज हमें अच्छे तरीके से मिल जाएगा, वहीं पर लोग रहना ज़्यादा पसंद करते हैं। सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारण क्या है देख लो भाई, तो कुछ स्थान धार्मिक अथवा सांस्कृतिक महत्व के कारण अधिक लोगों को आकर्षित करते हैं। बहुत सारे ऐसी जगह है जो हमारा सांस्कृतिक है या फिर सामाजिक है, कुछ धार्मिक वगैरह वहाँ पर मान्यता है, तो वही सब जो जगह होता है ना वहाँ पर भी लोग मतलब अधिक मात्रा में आकर्षित होते हैं, जाते हैं, रहते हैं। तो ये बात हो गया, ये हो गया इसका आंसर। आगे चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है देख लो भाई। क्वेश्चन नंबर थ्री है कि नगर एवं महानगर की परिभाषा दें। नगर और महानगर को डिफाइन करना है। नगर देखो, एक लाख से अधिक जनसंख्या वाले नगरीय केंद्र को नगर कहते हैं, और महानगर एक ऐसा नगर अथवा नगरों का समूह जिसकी जनसंख्या 50 लाख से अधिक हो, उसको हम लोग महानगर बोलेंगे। 50 लाख से अगर अधिक जनसंख्या होता है तो उसको महानगर बोलेंगे। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर चार कि सड़क मार्ग के क्या फायदे हैं। देखो भाई, सड़क मार्ग के फायदे बोलिए, लाभ बोलिए, एक ही बात हुआ। ये जो क्वेश्चन है ना, अगर ऐसे भी पूछा जाता है तब भी आप लोगों को यही आंसर देना है। देख लो, अगर क्वेश्चन मान के चलो अगर ऐसा पूछा जाए कि भारत में सड़क मार्ग रेल मार्ग की अपेक्षा अधिक सुविधाजनक है क्यों, अगर ये भी प्रश्न आता है तब भी आपको यही आंसर लिखना है। बस थोड़ा सा चेंजिंग करना है, यहाँ पर इस लाइन में आपको थोड़ा सा चेंजिंग करना है। जैसे अगर लाभ वाला आए तो लिखना है कि सड़क परिवहन के निम्नलिखित लाभ है।
अगर क्वेश्चन में है कि फायदे वाला आए तो आपको लिखना है कि सड़क सड़क परिवहन के निम्नलिखित फायदे हैं, ऐसे करना है। और अगर मान के चलिए अगर ये वाला क्वेश्चन आता है कि भारत में सड़क मार्ग रेल मार्ग की अपेक्षा अधिक सुविधाजनक है क्यों, तो आपको लिखना है कि भारत में सड़क मार्ग रेल मार्ग की अपेक्षा अधिक सुविधाजनक है क्योंकि, क्योंकि लिख दीजिए और पॉइंट बना बना कर ये सब लिख दीजिए। देखो भाई क्या कारण है। पहला है कि सड़क का निर्माण जो है ना वो बहुत आसान है, आसानी से हम लोग सड़क का निर्माण कर सकते हैं। इसका निर्माण उबड़ खाबड़ क्षेत्रों में भी किया जा सकता है, वो ऐसा जगह जो उबड़ खाबड़ वाला है वहां पर भी हम लोग सड़क बना सकते हैं। सड़कों का निर्माण कम खर्चीला है। अगर हम लोग यहाँ पर रेल, रेल अगर रेल मार्ग और सड़क मार्ग का बात करें तो सड़क बनाने में यहाँ पर हमें कम खर्चा पड़ेगा। सड़क परिवहन से सामान को उत्पादक के द्वार से उपभोक्ता के द्वार तक पहुंचाया जा सकता है। जो उत्पादक होता है उत्पादक के द्वार से हम लोग जो भी सामान होगा उसको उपभोक्ता तक हम लोग पहुंचा सकते हैं। इसके बाद आगे क्या है कि सड़क यातायात के सामान को बार बार उतारना चढ़ाना नहीं पड़ता है। सड़क यातायात कम दूरी के लिए विशेष रूप से लाभदायक है। अति शीघ्र खराब हो जाने वाली वस्तुओं को लाना आ, लाना ले जाना सुविधाजनक है, ये बात हो गया। फिर आगे देखिए अगला पॉइंट है कि सड़कों का रख रखाव भी आसान है। सड़कों का जो रख रखाव होता है ये भी क्या है, आसान है। ये सब पॉइंट्स आप लोग लिखिएगा, दोनों का आपका यहाँ पर काम हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर पांच की व्यापार संतुलन से आप क्या समझते हैं। भाई व्यापार संतुलन का मतलब क्या है, तो किसी भी देश के निर्यात और आयात में अंतर को व्यापार संतुलन कहते हैं। जितना भी इंपोर्ट हुआ है और जितना भी एक्सपोर्ट हुआ है, ये दोनों के बीच का जो डिफरेंस होगा, जो अंतर होगा, इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, व्यापार संतुलन बोलेंगे। व्यापार संतुलन अनुकूल होने की स्थिति में आयात की तुलना में निर्यात अधिक होता है। जब अनुकूल होगा, अनुकूल की स्थिति में क्या होता है कि आयात की तुलना में निर्यात अधिक होता है, और जब ये हमारा प्रतिकूल की अवस्था में रहेगा तो निर्यात की तुलना में आयात अधिक होता है। बस इस बात का आप लोग ध्यान रखिए। इसके बाद जो अगला प्रश्न है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि ग्रामीण बस्तियों एवं नगरीय बस्तियों में क्या अंतर है, दोनों में अंतर स्पष्ट करना है। देखो भाई जब भी अंतर आता है आप चाहे तो इस प्रकार से बीच में लकीर खींच के आप लोग इस प्रकार से भी कर सकते हैं। एक साइड में आप लोग यहाँ पर ग्रामीण बस्तियां लिख देंगे, ठीक है, ग्रामीण बस्तियां। एक साइड में आप लोग यहाँ पर नगरीय बस्तियां लिख सकते हैं, नगरीय बस्तियां लिख सकते हैं। इसका एक पॉइंट लिखना है, इसका एक पॉइंट लिखना है, इसका दूसरा पॉइंट, इसका दूसरा पॉइंट, इसका तीसरा पॉइंट, इसका तीसरा पॉइंट, इस प्रकार से आप लोग कर सकते हैं। ऐसे मन हो तो ऐसे करिए, अगर ऐसे मन नहीं है भाई तो आप लोग ऐसे भी कर सकते हैं। देख लो ध्यान से, जैसे सिक्स नंबर का जो क्वेश्चन देखो कैसे करना है। जैसे पहले लोग बात करते हैं ग्रामीण बस्तियां, तो आप भाई लकीर खींच के ही करिए, लकीर खींच के करिए, एक साइड में ग्रामीण कर दीजिए, एक साइड में आप लोग नगरीय कर दीजिए। तो ग्रामीण बस्तियां देखते हैं तो ग्रामीण बस्तियों में जनसंख्या और जनघनत्व बहुत ही कम होता है, मतलब जनसंख्या जो होता है बहुत ही कम मात्रा में होता है। ग्रामीण बस्तियां छोटी होती है, इनके निवासियों का व्यवसाय क्या होता है, कृषि होता है, पशुचारण होता है, आखेट, खनन, ये सब होता है, ठीक है। इसके बाद आगे देखिए, इसके बाद आगे क्या है, इसके बाद आगे कि यहाँ के निवासी प्राथमिक क्रियाकलापों के द्वारा जीविकोपार्जन करते हैं, यानी कि जीवन जीते हैं, जो प्राथमिक क्रिया प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत रहते हैं। इसमें गांव में परिवहन सुविधाएं अत्यंत पिछड़ी तथा पुरानी होती है, जैसे कच्ची सड़क होता है, बैलगाड़ी होता है। गांव में उच्च सेवाओं का अभाव होता है, ऐसी सेवाएं यदि है भी तो ये प्राथमिक स्तर की होती है, जैसे कि प्राथमिक एवं माध्यमिक विद्यालय। तो ये सब इसको आप लोग नोट करिए। इसके बाद आगे चलें, थोड़ा सा आगे देखिए, नगरीय बस्तियां का बात करते हैं। देखो भाई एक एक करके बात करते हैं यहाँ पर।
तो नगरीय बस्तियों में जनसंख्या और जनघनत्व अधिक होता है। नगरीय बस्तियां आकार में बड़ी होती है, इसका आकार भी क्या होता है, बड़ा होता है। नगरवासियों के व्यवसाय क्या क्या होते हैं, उद्योग होते हैं, परिवहन होते हैं, व्यापार होते हैं, उच्च सेवा होते हैं। यहाँ के अधिकतर निवासी द्वितीयक, तृतीयक और चतुर्थक क्षेत्रों के क्रियाकलापों में संलग्न रहकर अपनी जीविका का उपार्जन करते हैं। और फिफ्थ नंबर की नगरों में परिवहन सुविधाएं सुविधाएं अधिकाधिक तथा विकसित होती है, जैसे कि सड़क और रेल मार्ग वहाँ पर बहुत ही अच्छे तरीके से विकसित होता है। सिक्स नंबर पॉइंट है कि नगरों में उच्च सेवाएं सुलभ रहती है, जैसे कि उसमें विद्यालय, महाविद्यालय, विश्वविद्यालय हर एक चीज रहते हैं। अगला जो प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सात, इसको भी आप लोग चाहे तो लकीर खींच के इस प्रकार से लिख सकते हैं, एक साइड में धात्विक खनिज और एक साइड में अधात्विक खनिज। तो देखो भाई धात्विक खनिज और अधात्विक खनिज में क्या अंतर पाया जाता है। तो धात्विक खनिज को गलाने पर धातु प्राप्त होती है, लेकिन अधात्विक खनिजों को गलाने पर यह धातु इसमें प्राप्त नहीं होता है। ये हो गया एक बात। धात्विक खनिज कठोर एवं चमकीले होते हैं, जबकि अधात्विक खनिज में यह विशेषता नहीं पाया जाता है। धात्विक खनिजों को पीटकर तार बनाया जा सकता है, किंतु अधात्विक खनिजों को पीटने पर वह चूर चूर हो जाते हैं, यानी कि तार नहीं बनाया जा सकता है। फटाफट नोट कर लीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और देखिए मैं यहाँ पर आपको बहुत ही ईजी तरीके से बता रहा हूँ, अगर आप लोग एक बार पढ़ेंगे तो आप लोगों को याद हो जाएगा। इसके बाद भाई देखो अगला प्रश्न क्या है कि ग्रामीण बस्तियों की समस्या की व्याख्या करें। ग्रामीण बस्ती में क्या क्या समस्या होता है। पहला है कि ग्रामीण बस्तियों में अधिकतर कृषि की जाती है, लेकिन समय पर वर्षा नहीं होने से सिंचाई करने में असुविधा होती है। देखिए भाई ग्रामीण जो लोग होते हैं, जो गांव के जो लोग होते हैं, वे अधिकतर कृषि पर निर्भर रहते हैं, कृषि करते हैं, खेती बाड़ी करते हैं, लेकिन जब समय पर वर्षा नहीं होता तो सिंचाई करने में उन्हें बहुत ही असुविधा होता है। ग्रामीण बस्तियों के लोगों का जीवन स्तर निम्न बना रहता है, क्योंकि लोगों की आय बहुत ही कम होती है। ग्रामीण बस्तियों का आकार छोटा होता है, जिससे कुशल मानवीय संसाधन कम रहता है, वहाँ पर संसाधन अधिक मात्रा में नहीं पाया जाता है। ग्रामीण बस्तियों में आधुनिक सुविधाएं बहुत ही कम रहती है। ग्रामीण बस्तियों में शिक्षा का स्तर निम्न रहता है, शिक्षा भी वहाँ पर बहुत ही निम्न स्तर का होता है। ग्रामीण बस्तियों में अच्छे स्कूल और कॉलेज कॉलेज नहीं होते हैं, वहाँ पर ना तो अच्छे स्कूल होते हैं ना ही अच्छे कॉलेज होते हैं। ग्रामीण बस्तियों में परिवहन और चिकित्सा की सुविधाएं कम रहती है, वहाँ पर परिवहन का और चिकित्सा का सुविधा भी बहुत ही कम रहता है। देखिए भाई जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, जो कि एक अच्छा वाला प्रश्न है हमारा कि बृहत उद्योग एवं लघु पैमाना उद्योग में अंतर स्पष्ट करें, यानी बड़ा उद्योग और छोटा उद्योग, जैसे कि लघु उद्योग और जो बृहत उद्योग है, इसमें क्या यहाँ पर अंतर पाया जाता है, जो कि वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए हम लोग इसके आंसर को देख लेते हैं भाई, वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आप लोगों के एग्जाम में शायद पूछा जा सकता है, इसलिए कर लीजिए इसको आप लोग एकदम अच्छे तरीके से, जो जो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ देख लीजिएगा करके समझ लीजिए। देखिए पहला क्या है, जो लघु उद्योग है, एक साइड में लिखा है, एक साइड में बृहत उद्योग लिखा है। तो लघु उद्योग जो है ये छोटे पैमाने पर होता है और बृहत उद्योग हमारे बड़े पैमाने पर होता है। जो लघु उद्योग होता है इनमें ऊर्जा से चलने वाली साधारण मशीनें प्रयोग की जाती है और इसमें अति आधुनिक यानी एकदम मॉडर्न वाला, एक तो ऊर्जा से चलेंगे इसमें भी वही बात है, बट इसमें ऑटोमेटिक वाला, ऑटोमेटिक मशीन जो होता है उस तरीके मशीन जो ऊर्जा से चलेंगे और एकदम जो लेटेस्ट मॉडल वाला है उस सब मशीन का यहाँ पर यूज होता है। इन उद्योगों में कम पूंजी तथा कम श्रम की आवश्यकता होती है और इसमें अधिक पूंजी और अधिक श्रम की आवश्यकता होती है।
स्थानीय बाजार से उपलब्ध न होने पर कच्चा माल दूर स्थित स्थानों से प्राप्त किया जाता है। इसमें जो ये देखिए स्थानीय बाजार से उपलब्ध न होने पर, अगर स्थानीय बाजार से अगर इनको सामान नहीं मिला तो जो कच्चा माल हो तो दूर से मंगाता है। कच्चा माल बहुत दूर स्थित प्रदेशों से प्राप्त किया जाता है। आवश्यकता पड़ने पर कच्चे माल का आयात किया जाता है। क्योंकि भाई देखिए ये तो बड़े स्तर पर है ना, तो बड़े स्तर पर ये मतलब जो भी करेगा इंपोर्ट एक्सपोर्ट जो भी करेगा ये बड़े स्तर पर करेगा। इसमें देखिए लघु में गुणवत्ता का विशेष ध्यान नहीं रखा जाता, लेकिन इसमें गुणवत्ता का विशेष ध्यान रखा जाता है। लघु उद्योगों का प्रबंध साधारण होता है और इसमें बड़े पैमाने के उद्योगों का प्रबंध बड़ा जटिल होता है। उत्पाद, उत्पादन को बाहर के बाजारों में भेजा जाता है और उत्पादन को दूर स्थित बाजार में भेजा जाता है, इसका निर्यात भी किया जाता है। मतलब इसमें मैंने आप लोगों को बताया इसमें जो भी कुछ सामान का इंपोर्ट एक्सपोर्ट वगैरह भी किया जाता है। तो ये हो गया हमारा आज का वीडियो। आगे आप लोगों को और बहुत सारा वीडियो मिलने वाला, तो आप लोग हमारे चैनल के साथ बने रहें। चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।